तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है how to automatically deliver coupon codes on successful sales using Pabbly Connect. Okay, so हम क्या सीखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर कि कैसे हम हमारे कस्टमर्स जो हमारे पास से प्रोडक्ट खरीद रहे हैं उन्हें ऑटोमेटिकली कूपन कोड सेंड कर सकते हैं उनके जीमेल पर एक ईमेल के द्वारा। ओके, कैसे कर सकते हैं, किनके लिए ये पहले मैं बता देता हूं कि मान लीजिए आपका कोई ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है और वहां पे आप प्रोडक्ट्स वगैरह सेल करते हैं। अब आपके रेगुलर कस्टमर्स हैं वो आपसे प्रोडक्ट खरीदते हैं। अब आपने तीन दिन तक शायद कोई ऐसा जो है ऑफर चलाया है कि अभी जो भी दस ऑर्डर पहले करेगा, जो भी दस ऑर्डर पहले क्रिएट करेगा उन लोगों को, दस लोगों को एक कूपन कोड मिलेगा जिससे वो लोग और भी चीजें खरीद सकते हैं ना। सो ये आपने ऑफर चलाया हुआ है। अब जब भी कोई कस्टमर आता है और वो कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करता है तो आप उसे एक कूपन कोड मैनुअली जो है देखते हैं, पहले उसकी डिटेल्स कलेक्ट करते हैं कि अच्छा पहला कस्टमर ये है, इसने ये ये डिटेल, इसकी ये ये डिटेल्स हैं, अपना कूपन कोड फिर जाते हैं चेक करते हैं क्या कूपन कोड है, फिर उसको कॉपी करके मैनुअली ईमेल टाइप करके फिर उसे सेंड करते हैं। कितनी लेंथी प्रोसेस है, पूरी खत्म कर दी है मैंने automation की हेल्प से। क्या कर सकते हो कि जैसे ही थ्राइव कार्ट में आपके ऑर्डर क्रिएट होगा ऑटोमेटिकली software की हेल्प से software जाएगा गूगल शीट्स में, कूपन की डिटेल्स जो है कैप्चर करेगा, कलेक्ट करेगा कि कहां है कूपन, कौन सा कूपन उठाना है। एक एक करके दस तक कूपन मैंने रखे हैं मेरी तरफ से, आप और भी बढ़ा के रख सकते हैं। तो मेरे जो automation में जो होने वाला है उन दस कूपन्स को दस लोगों को बांटा जाएगा जो भी पहले दस ऑर्डर्स होंगे उनको। तो मेरे software की हेल्प से क्या होगा कि गूगल शीट्स में जाएगा, वो चेक करेगा, पहला कस्टमर है तो उसको पहला वाला कूपन कोड की डिटेल्स कैप्चर करेगा software, then automatically उस पहले कस्टमर्स को उसके जीमेल पे, उसके ईमेल पे एक जो है कोड सेंड कर देगा, वही वाला जो उसने हमारे गूगल शीट से कॉपी किया है। जी हाँ, ये होता, हो सकता है, ये software की हेल्प से पॉसिबल है, है ना। और आप लोगों को पता ही होगा कि इन तीनों एप्लीकेशंस का आपस में कोई डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। कनेक्शन बनाने के लिए मैंने हेल्प ली है Pabbly कनेक्ट की, जो कि एक automation एंड integration software है। इसी software की हेल्प से ये automation संभव हो पाया है। और बेस्ट पार्ट तो ये है इस automation का कि मैं आपको पूरी की पूरी प्रोसेस अभी करके दिखाऊंगा अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly कनेक्ट का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly कनेक्ट का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Thrive Cart, Thrive Cart to Google Sheets.
या फिर मैं नाम रख देता हूँ Automatically deliver codes to customer, ठीक है। ये मैंने नाम दे दिया, आप जो नाम देना चाहें आप वो नाम दे सकते हैं। क्रिएट पे क्लिक करता हूँ, है ना। और एक बात बता देता हूँ आपको कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि आ, हमारे जो भी कस्टमर्स हैं, जो भी हमारे यहाँ आके मतलब कोई भी प्रोडक्ट खरीदे हमारे थ्राइव कार्ट पे, तो ऑटोमेटिकली उनको एक कूपन कोड मिल जाए उनके ईमेल एड्रेस पे, ओके। एक जीमेल पे उनके ईमेल सेंड हो जाए जिसके अंदर एक और कूपन कोड हो जिससे कि वो और परचेस कर सके, ठीक है। तो ऐसा चाहने के लिए मैं क्या करूँगा, फर्स्ट एप्लीकेशन में तो सबसे पहले थ्राइव कार्ट को सर्च करके चूज़ कर लूँगा, क्योंकि थ्राइव कार्ट में सेल हो तब मैं चाह रहा हूँ कि ऐसा हो, ओके। सो प्रोडक्ट परचेस को सिलेक्ट कर लूँगा, then connect पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए मुझे रह, चाहिए रहेगा टोकन। टोकन कहाँ मिलेगा, enter the API key here. You can get the API key from the ThriveCart account from the API and webhook section available under the setting section. हम चलते हैं हमारे थ्राइव कार्ट की अकाउंट की सेटिंग्स पे। तो ये मेरा थ्राइव कार्ट का अकाउंट है, जैसा कि आप देख रहे हैं। प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करूंगा, then यहाँ ऑप्शन है सेटिंग्स का, क्लिक करूंगा सेटिंग्स पे। Then settings पे क्लिक करने के बाद देखेंगे हम यहाँ एपीआई एंड वेबहुक का ऑप्शन है, क्लिक करेंगे एपीआई एंड वेबहुक के ऑप्शन पे। Then यहाँ पे एपीआई कीज़ का ऑप्शन है, है ना, क्लिक करेंगे एपीआई कीज़ के ऑप्शन पे भी सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे, ओके, है ना। तो यहाँ पे Create एपीआई की का ऑप्शन है, एक न्यू एपीआई की क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे, है ना। Then enter a name to identify this key, तो मैं नाम दे दूंगा इसको कूपन, ओके, कूपन्स, ठीक है, मैंने नाम दे दिया। मैंने जस्ट एक एग्जांपल के लिए नाम दिया, आप जो नाम देना चाहें वो नाम दीजिए। कॉपी कर लीजिए एपीआई की को, यहाँ पे आइए, टोकन वाली फील्ड पे पेस्ट कर दीजिए, then click कीजिए सिंपली सेव पर। तो क्या होगा, आपका कनेक्शन जो है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। कनेक्शन होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है प्रोडक्ट की। तो ये मुझसे पूछ रहा है कि किस प्रोडक्ट के सेल होने पे आप चाहते हैं कि कस्टमर को कूपन कोड जो है सेंड हो। तो मैं चाहता हूँ कि ये जो ये वाला जो प्रोडक्ट है हमारा, है ना, ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले। तो मैं आपको सबसे पहले अपने प्रोडक्ट्स दिखा देता हूँ कि कितने प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास, ओके, है ना। सो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, प्रोडक्ट्स पे क्लिक किया मैंने, तो सारे प्रोडक्ट्स ओपन हो जाएंगे। सो जस्ट यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कई सारे प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास। मैं चाहता हूँ कि PHP for beginners वाला जो है ये ये वाला जो कोर्स जब भी कोई खरीदे तो उसको कोड सेंड हो, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, PHP beginners वाला जो है प्रोडक्ट चूज़ कर लूँगा। Then product status क्या है, टेस्ट मोड रखना है हमको, टेस्ट मोड में हम पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। आप लाइव मोड में कीजिएगा जब भी हो, ठीक है। तो मैं क्लिक करूँगा save and send test request पे, ओके। सो मैंने क्लिक किया save and send test request पे, है ना। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख रहे हैं वेटिंग फॉर रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है, मीन्स अब जब भी इस प्रोडक्ट को कोई खरीदेगा तो उसकी डिटेल्स Pabbly कनेक्ट के पास कैप्चर हो जाएंगी। तो चलिए क्या करते हैं, हम गेट यूआरएल पे क्लिक करके इसकी जो है लिंक को कॉपी करते हैं और एक न्यू टैब में ओपन करके इस फॉर्म को, इसको परचेस करते हैं, खरीदते हैं एक, एक कस्टमर बन के।
और फिर चेक करते हैं Pabbly कनेक्ट के बाद इसकी डिटेल्स पहुंचती हैं कि नहीं। तो मेरा first name Daniels, last name जो, ईमेल एड्रेस ये है, फ़ोन नंबर मेरा मैंने फिल कर ही दिया है, है ना, बिलिंग एड्रेस भी सब कुछ डाल दिया, देन कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। देन यहाँ पे मैं कार्ड नंबर अपना जो है कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, सिंपल। देन मैं यहाँ पे जो है डालूंगा अपना एक्सपायरी डेट कार्ड का, ठीक है, सी वी वी यहाँ पे मैं डालूंगा, देन कंप्लीट ऑर्डर पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो पेमेंट जो है जैसे ही सक्सेसफुली होगा हमारा Pabbly कनेक्ट के पास डेटा कैप्चर हो जाएगा। प्रोसेसिंग हो रही है, ओके। प्रोसेसिंग के बाद हम जाके चेक करेंगे कंप्लीटिंग ऑर्डर, ओके, लोड हो रहा है। सो यस, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं टोटल फिफ्टीन डॉलर्स की पेमेंट हम लोग कर चुके हैं, है ना। अब चल के चेक करते हैं Pabbly कनेक्ट के बाद इसकी डिटेल्स कैप्चर हुई है कि नहीं। सो यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स सक्सेसफुली रिसीव्ड हुआ है और जैसा कि आप देख रहे हैं सारी की सारी डिटेल्स, जैसा कि मैंने कॉन्टैक्ट नंबर जो डाला था, अपना ईमेल एड्रेस और मेरा एड्रेस और जो मेरा first name, last name, full name, सारी की सारी डिटेल्स कैप्चर कर ली हैं Pabbly कनेक्ट ने अपने पास, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि जो डेनियल्स जो हैं जिन्होंने ये परचेस किया है इनको एक कूपन कोड सेंड हो जाए इनके जो है व्हाट्सएप पे, ओके, व्हाट्सएप पे बोल रहा हूँ, ईमेल पे, जीमेल पे, ओके। सो coupon codes कहाँ है मेरे, ये मैंने स्प्रेडशीट बना के रखी जिनको मैंने नाम दिया कूपन कोड्स और उसके अंदर मैंने कुल यहाँ पे नौ कूपन्स जो हैं ऐड करके रखे हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि एक एक करके जो भी खरीदता जाए उसको एक एक करके ये कूपन कोड जो है भेजते जाएँ, ओके। सो उसके लिए मैं क्या करूँगा, आ, मैंने सिर्फ टॉप नाइन लोगों के लिए कूपन्स रखे हैं, जो भी जो पहले नौ आके खरीदेंगे उन लोगों को ये कूपन सेंड हो जाएंगे। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मुझे सबसे पहले तो इस स्प्रेडशीट को इंटीग्रेट करना होगा Pabbly कनेक्ट से, लेकिन उससे भी पहले मुझे क्या करना होगा, एक काउंटर करके एक जो है हमारा एक फीचर है, है ना, नंबर फॉर्मेटर के अंदर आता है। उससे क्या होगा कि उससे हम ऐसा कुछ जो है फार्मूला सेट करेंगे जिससे कि क्या होगा कि एक जो पहला आया उसको ये वाला कोड सेंड हो जाएगा, सेकंड वाला जो जिसने परचेस किया प्रोडक्ट उसको सेकंड वाला सेंड हो जाएगा, थर्ड वाले को फोर्थ, थर्ड वाला, फोर्थ वाले को फोर्थ वाला, फिफ्थ वाले को फिफ्थ वाला, ऐसे चलता रहेगा, ओके। सो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, Pabbly कनेक्ट के फीचर का यूज़ करना होगा जिसका नाम है नंबर फॉर्मेटर, ओके। सर्च करूंगा यहाँ पे नंबर फॉर्मेटर को, ओके। सर्च किया मैंने नंबर फॉर्मेटर को, चूज़ कर लिया, ठीक है। देन एक्शन इवेंट में मैं चूज़ करूंगा काउंटर को, ओके। देन क्लिक करूंगा कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, कनेक्शन के लिए कनेक्ट पे क्लिक किया और कनेक्टेड जैसा कि आप देख रहे हैं इनिशियल वैल्यू, ओके। अब हमें चाहिए इनिशियल वैल्यू आप कितनी पुट करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे एक करूँगा, एक एक करके क्योंकि आगे बढ़े, इंक्रीमेंट करना है हमें इसलिए इंक्रीमेंट ही रहने देंगे। Then change value by one, okay, one one plus होता जाएगा, one plus two, two plus three, है ना, one plus two, two plus one मतलब थ्री, और थ्री, थ्री प्लस वन मतलब फोर, ऐसे बढ़ता चला जाएगा ये, ठीक है। रिसेट ऑन एग्जीक्यूशन नहीं, रिसेट नहीं करना है हमें, एक बार जब खत्म हो जाए नो कूपन्स तो उनको बस छोड़ देना है, ठीक है, है ना। देन अब मैं क्लिक करता हूँ save and send test request पे, okay. Save and send test request पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड होगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फाइनल वैल्यू यहाँ पे टू आ गई है। अब मैं सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा दोबारा तो यहाँ पे थ्री आ जाएगी, देन दोबारा मैं क्लिक करूँगा तो फोर आ जाएगी, दोबारा क्लिक करूँगा तो फाइव आ जाएगी, दोबारा क्लिक करूँगा तो सिक्स आ जाएगी, है ना। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे करके जो है नाइन तक कूपन कोड्स जो है हमारे वो सेंड होते रहेंगे, है ना। नाइन तक कूपन कोड सेंड होते रहेंगे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, है ना। सो ये बढ़ता ही चला जाएगा, है ना। उसके बाद अगर आपका कुछ है तो ख़त्म होगा, नहीं तो नहीं होगा, that's why, है ना। तो इसको मैं फिर से एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ, है ना, क्योंकि मैंने आपको करके दिखाया अभी वो टेन पे पहुँच गया है, है ना। टेन पे नहीं पहुँचाना है हमको उसको। सेवन सेंड पे क्लिक किया तो यहाँ पे आ गया है हमारा सेकंड वाला, है ना, फाइनल वैल्यू सेकंड आ गई है। बस यहाँ पे हमको इसको रख के छोड़ देना है, सेव पे क्लिक कर देना है। देन अब हमें हमारी स्प्रेडशीट को इंटीग्रेट कर देना है किससे, Pabbly कनेक्ट से। तो यहाँ पे मैं सर्च करूँगा सबसे पहले गूगल शीट्स को। गूगल शीट्स को सर्च करने के बाद मैं एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा गेट रोज़ को, ओके, क्योंकि हमें डिटेल्स चाहिए हमारी गूगल शीट्स की, ठीक है। गेट रोज़ को क्लिक करने के बाद मैं क्लिक करूँगा कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद क्लिक करूँगा ऐड न्यू कनेक्शंस पे, then connect with Google Sheets पे। देन उस गूगल अकाउंट को चूज़ कर लूँगा जिस गूगल अकाउंट में वो गूगल शीट्स मौजूद है। तो आशी राय वाला वो गूगल अकाउंट है जिसके अंदर वो मौजूद है गूगल शीट्स। कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा, don't worry Pabbly Connect is hundred percent safe. Authorization successful हो गया एंड मेरा गूगल शीट्स कनेक्टेड है अभी Pabbly कनेक्ट से। कनेक्ट होने के बाद सिलेक्ट स्प्रेडशीट का ऑप्शन आया तो ये मुझसे पूछ रहा है कि सर कौन सी स्प्रेडशीट को आप जो है इंटीग्रेट करना चाहेंगे। तो पहले ही सिलेक्टेड है वो by default coupon codes, okay, यही वाली स्प्रेडशीट है, ठीक है। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। शीट वन है, जी हाँ शीट वन है, ठीक है। आ जाता हूँ रेंज। अब मुझे रेंज बताना है Pabbly कनेक्ट को कि कहाँ से लेके आपको कहाँ तक का डेटा पिक करना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, फॉर्मूला होता है एक, यहाँ पे जैसे कि मैंने क्लिक किया तो यहाँ आप देख रहे हैं ए टू बता रहा है ना। सो ए टू मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे आके पेस्ट कर दूँगा, सिंपल ए टू को पेस्ट कर दूँगा। देन यहाँ पे मैं दो लगाऊंगा और फिर ए टू दोबारा कर दूंगा, ठीक है, है ना। ऐसा कर दूंगा कि एक बार में एक को फर्स्ट वाले कूपन सेंड हो, ठीक है। अब मुझे क्या करना होगा, अगर मैं ऐसा ही रहने दूंगा तो फर्स्ट वाला कूपन ही सबको सेंड होता रहेगा, क्योंकि और डेटा तो मिलेगा नहीं किसी को, है ना। दैट्स वाई मुझे क्या करना होगा, मुझे यहाँ पे जो मुझे डिटेल्स काउंटर से मिली है ना, ये जो चेंज हो रही है फाइनल वैल्यू, इसको यहाँ पे जो है ऐड करना होगा ताकि ये चेंज होती जाए रो वाइज और रो वाइज जो है Pabbly कनेक्ट दूसरा दूसरा डेटा उठाता जाए। दैट्स वाई मुझे क्या करना होगा यहाँ पे, है ना, इसको चेंज करना होगा। तो यहाँ पे मैं वैल्यू को चेंज कर देता हूँ सबसे पहले तो, है ना। आ, नहीं मैं गलत जगह आ गया, है ना। मैंने क्लिक किया ब्लैंक फील्ड पे, मैप कर देता हूँ मैं डेटा सबसे पहले, है ना। सो सबसे नीचे आऊँगा, ये रहा नंबर फॉर्मेटर का, तो क्लिक करूँगा नंबर फॉर्मेटर पे, ये रही फाइनल वैल्यू टू, इसको यहाँ पे मुझे पुट कर देना है सिंपली, ठीक है, है ना। ए टू, इसका मतलब यही हुआ फाइनल वैल्यू नहीं आएगा, ये सिर्फ टू, ये जो वैल्यू है ना इसके टू यही पिक करेगा ए टू, ठीक है। और यहाँ पे भी मैं यही सेम चीज़ करूँगा, है ना, फाइनल वैल्यू को पुट कर दूंगा सिंपल। देन अब क्लिक करूँगा save and send test request पे, okay. So save and send test request पे क्लिक करूँगा तो मुझे जो है डेटा मिल जाएगा फर्स्ट कूपन का, है ना। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मुझे फर्स्ट एंड कूपन का जो डेटा है वो मुझे यहाँ पे मिल गया है सक्सेसफुली, मेरे पास कैप्चर हो गया है डेटा। अब मैं चाहता हूँ ये जो कूपन कोड है ये ऑटोमेटिकली सेंड हो जाए किसको, जिस जिन्होंने भी फर्स्ट सबसे पहले जो है ऑर्डर किया है हमारा प्रोडक्ट। तो प्लस बटन पे क्लिक करूँगा, देन यहाँ पे सर्च करूँगा जीमेल को, ओके। सो जीमेल से ही हम मेल भेजेंगे, है ना। सर्च किया जीमेल को और चूज़ कर लिया।
Then action event में चूज़ करेंगे सेंड ईमेल को। Then उसके बाद कनेक्ट पे क्लिक करेंगे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Gmail पे। Then वो गूगल अकाउंट चूज़ कर लेंगे जिस गूगल अकाउंट से हम ईमेल करना चाहते हैं, तो आशी राय वाला ही अकाउंट है वो। कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, so connection successfully हो गया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं ऑथराइजेशन सक्सेसफुली हो गया हमारा, कनेक्टेड है अभी आ, हमारा जो थ्राइव कार्ट का वो जीमेल का अकाउंट है वो Pabbly कनेक्ट से कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड आई है रेसिपिएंट ईमेल एड्रेस। तो यहाँ पे हमें जिसको हम ईमेल भेज रहे हैं उसका ईमेल एड्रेस चाहिए, तो वो कहाँ से मिलेगा? थ्राइव कार्ट का जो डेटा पिक किया था Pabbly कनेक्ट ने उसके अंदर मिलेगा वो वाला डेटा। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे, है ना, इसके अंदर मिलेगा हमें ईमेल एड्रेस, ये रहा जैसे कि डेनियल्स जो। ओके, सो ये वाला डेटा मुझे नीचे पुट करना है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं एक टेक्निक का यूज़ करूँगा जिसका नाम है मैपिंग। कैसे होगी? ब्लैंक फील्ड पर क्लिक करोगे, नीचे ऑप्शन आने लगेंगे आपको तीनों के, जहाँ से भी आपको डेटा चाहिए वहाँ पे क्लिक कीजिए। थ्राइव कार्ट से मिलेगा मुझे डेटा क्योंकि वहीं पे है सारी डिटेल्स कस्टमर की, है ना। ये रहा डेनियल्स जो, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल। इसी को कहते हैं मैपिंग, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सी सी बी सी सी को स्किप करूँगा। सेंडर नेम यहाँ पे आप अपना डाल सकते हैं, आपकी कंपनी का नेम मैं अपनी कंपनी का डाल देता हूँ, ठीक है, जिस भी नेम से आप सेंड करना चाहते हैं। ईमेल सब्जेक्ट क्या रखना है आपको, सो सक्सेसफुल यहाँ पे हम रख देते हैं coupon codes. Okay, coupon code, ठीक है, कूपन कोड मैंने इसका नाम रख दिया है। आप और भी कुछ जो आपको नाम रखना हो आप वो नाम रख सकते हैं ना। और ईमेल कंटेंट में मैं लिख देता हूँ हेलो, और इसके बाद मैं नाम मैप कर देता हूँ किसका, ईमेल कंटेंट में जो भी आपको ईमेल डालना हो, आपको जो भी डेटा फिल करना हो आप वो यहाँ पे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं नाम मैप कर देता हूँ किसका, कस्टमर का, हेलो, फुल नेम मैप कर देता हूँ hello Daniels जो, you won a coupon code, है ना, एंड एंटर thanks, इसके नीचे कंपनी का नाम, ठीक है। ये मैंने एक जस्ट छोटा सा एक जो है वो किया है, ईमेल हमारा जो है टाइप किया है। अब इसके नीचे जो है मैं कूपन कोड लगा देता हूँ। ओके, कूपन कोड, ठीक है, और यहाँ पे मैप कर देता हूँ कूपन कोड। कहाँ से मिलेगा? गूगल शीट से मिलेगा हमको कूपन कोड। ये रहा फर्स्ट एंड कूपन, ओके, है ना, यहाँ पे मैंने मैप कर दिया, इसको मैं कर देता हूँ बोल्ड, ठीक है, सिंपल, ठीक है। आ जाता हूँ नीचे, फाइल नेम आपको कुछ रखनी है, अटैचमेंट कुछ लगाना है तो आप लगा सकते हैं, otherwise save and send test request पे क्लिक कीजिए। ओके, सो मैंने क्लिक किया save and send test request पे। सो जैसे ही मैंने save and send test request पे क्लिक किया, रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया और एकदम पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है। चल के चेक करते हैं हम डेनियल्स जो के जीमेल अकाउंट पे कि उनको कोई ईमेल मिला है कि नहीं जिसके अंदर कूपन कोड है या नहीं। ओके, सो मैं जीमेल ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले तो, है ना, यहाँ पे जीमेल अकाउंट ओपन कर लेता हूँ मैं डेनियल्स जो का। ओके, ओके सो यहाँ पे मैंने जी मेल लॉग इन तो कर लिया, अब जीमेल ओपन कर रहा हूँ डेनियल जो का, है ना। सो यहाँ पे ओपन कर लिया मैंने जीमेल, है ना। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख रहे हैं pabbly की तरफ से हमारे पास अभी अभी एक जो है मैसेज आया दो बज के तेईस मिनट पे, अभी दो बज के चौंतीस हो रहा है। ओके, ओपन करके देख लेते हैं। Hello Daniels Joe, you won a coupon code, thanks Pabbly. और यहाँ पे कूपन कोड है हमारा और यहाँ पे ये फर्स्ट फर्स्ट एंड कूपन है ना, यहाँ पे हमारे सामने है ये कूपन। ओके, सो इसका मतलब ये है कि हमने जो है ईमेल हमें सक्सेसफुली रिसीव्ड हो गया और हमने सक्सेसफुली जो है इंटीग्रेट कर दिया है हमारे Pabbly कनेक्ट को, हाँ Pabbly कनेक्ट बोल रहा हूँ, हमारे थ्राइव कार्ट को हमारे जीमेल से। अब जब भी हमारे थ्राइव कार्ट में कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी प्रोडक्ट तो नहीं, ये वाला जो प्रोडक्ट था हमारा P H P for beginners, इसको कोई भी खरीदेगा तो खरीदने वाले को ऑटोमेटिकली इन coupon Codes में से, जैसे अभी फर्स्ट वाले जो डेनियल जो थे उनको फर्स्ट वाला सेंड हो गया, अब जो सेकंड वाले आएंगे जो भी होंगे वो, है ना, उनको उनके जीमेल पे सेकंड वाला कूपन कोड जो है वो सेंड हो जाएगा, है ना, जैसे कि डेनियल जो को यहाँ पे हुआ है। ऐसा automation हमने सेट कर दिया। अब आपको कुछ भी मैनुअली करने की ज़रूरत नहीं है, अब सारा काम जो है software खुद से करेगा, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ automation सेट कर देना है और इस वर्कफ्लो को ऑन रखना है। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly कनेक्ट की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है, उस लिंक पर क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly कनेक्ट की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.